नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Fantasy Zone में। तो दोस्तों आज के वीडियो में बीबीएल का मैच नंबर छः कवर करने वाले हैं, जो कि खेला जाएगा गाइस चट्टोग्राम चैलेंजर और खुलना टाइगर के बीच। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करो इससे पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ हमारे नए व्यूअर्स से, अगर आप हमारे चैनल पर नए विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा, क्योंकि दोस्तों सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे ही मिलता है आपको ग्रैंड लीग से ग्रैंड लीग का बेस्ट से बेस्ट कॉम्बिनेशन। तो दोस्तों चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं दोस्तों यहाँ पे पिच रिपोर्ट सबसे पहले। तो दोस्तों पिच यहाँ पे शेरे बांग्ला नेशनल स्टेडियम ढाका में जो ये मैच खेला जाएगा और यहाँ का जो पिच है गाइस ये थोड़ा बैलेंस पिच है, बैलेंस पिच, लेकिन यहाँ पे बॉलिंग को थोड़ा फेवर मिलता है, ठीक है, ठीक है गाइस। तो दोस्तों सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन को फिल कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे खोलना चैलेंजर्स के बीच यहाँ पे आपको विकेट कीपिंग देखने को मिलेगा के लुइस। लास्ट दो मैचों में एक मैचों में छः और एक मैचों में दो रन बना पाए थे, ठीक है गाइस। और इनका जो एवरेज है ये 22 का है। और यहाँ पे दोस्तों खुलना टाइगर के जो विकेट कीपिंग आपको देखने को मिलेगा एम रहीम, जिन जिन्होंने लास्ट मैचों में छः ही रन बना पाए थे और इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी 61 है। और यहाँ पे के लुइस का सिक्स सेवेंटी सेवन परसेंट का सिलेक्शन परसेंटेज है। तो दोस्तों यहाँ पे करना क्या है, दोनों विकेट कीपिंग अभी तक कुछ खास फॉर्म नहीं है, लेकिन प्लेयर बेहतरीन है, इसीलिए दोनों को दो, चार टीमों में डिवाइडेड कर रहा हूँ मैं, ठीक है, कुछ इस तरह से गाइस, ठीक है। यहाँ पे एम रहीम और के लुइस, ठीक है गाइस, एम रहीम के लुइस हो गया गाइस, कुछ इस तरह से विकेट कीपिंग सेक्शन फिल। तो दोस्तों यहाँ पे आते हैं बैटिंग सेक्शन। तो बैटिंग सेक्शन की बात करें तो सबसे पहले यहाँ पे आ, खुलना टाइगर्स की बात करें तो दोस्तों यहाँ पे आ, टी हुसैन, उसके बाद ए फ्लेचर, लास्ट में तो मैं पैंतालीस रन बनाए थे और जिनका एवरेज है ट्वेंटी सिक्स का, ठीक है गाइस। उसके बाद देखिए यहाँ पे आर तालुकदार जिन्होंने सिक्सटी वन रन बनाए थे और इनका एवरेज है नाइनटीन का एवरेज है। फिर आते हैं गाइस वाई वाई चौधरी जिनका एवरेज 27 का है, लास्ट मैचों में तेरह रन बनाए थे। सिलेक्शन परसेंटेज की बात करें तो गाइस सिर्फ और सिर्फ थ्री परसेंट लोगों ने ही लेके रखा है। ये आज आपके लिए गेम चेंजर बन सकता है। तो दोस्तों मैं वाई चौधरी को सारे टीमों में डाल रहा हूँ क्योंकि इनका एवरेज बहुत ही अच्छा है, फिर भी थ्री परसेंट लोगों ने ही सिलेक्शन करके रखा है, ठीक है। तो ये आप इसीलिए वाई चौधरी कॉन्फर्म रहने वाला है मेरे टीम में। वाई चौधरी सारे टीमों में डाल दूंगा गाइस।
तो गाइस आप बात करते हैं बाकी और दो स्पॉट की, ठीक है गाइस। तो दो स्पॉट की बात करें तो यहाँ पे आते हैं गाइस, यहाँ पे डब्लू जैक, जिन्होंने लास्ट मैचों में सोलह रन बनाए थे, उसके बाद बॉलिंग भी करते हैं, ठीक है गाइस, विकेट नहीं मिला अभी तक। तो यहाँ पे सेकंड मैच में 41 रन बनाए थे, जिनका एवरेज है 25 का डब्लू जैक का। एस रहमान, ठीक है गाइस, एस रहमान का यहाँ पे देखो छः पहले इनिंग्स में छः छः रन, उसके बाद 29 रन बनाए थे, दूसरे मैचों में 25 का एवरेज है। और गाइस आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा एस पटवारी, जिन्होंने लास्ट मैचों में एक रन बनाए थे 19 का एवरेज से, यहाँ पे चार परसेंट लोगों ने ही सिलेक्ट करके रखा है। तो दोस्तों यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे मैं करूँगा कॉम्बिनेशन कुछ इस तरह से। पहले टीम में डब्लू जैक को, दूसरे टीम में एस रहमान को गाइस, और तीसरे टीम पे गाइस यहाँ पे एस पाटवारी को। एस पाटवारी का यहाँ पे एवरेज 19 का है, इतना ख़राब एवरेज नहीं है, फिर भी यहाँ पे लोगों ने बहुत सारे कम, कम लोगों ने लेके रखा है, इसीलिए मैं इनको दो टीम में रख के थोड़ा रिस्क ले रहा हूँ। अगर आप चाहते हो सेफ जाना चाहते हो तो आप यहाँ पे डब्लू जैक के साथ जा सकते हो यार एस रहमान के साथ भी जा सकते हो, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे एस पटवारी मेरा चौथे टीम का भी रहने वाला है। तो गाइस आप बात कर लेते हैं यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन की, ठीक है। तो ऑलराउंडर की बात करें तो यहाँ पे आपको खुलना चैलेंजर्स की तरफ से ऑलराउंडर देखने को मिलेगा गाइस एन इस्लाम। एन इस्लाम पंद्रह रन बनाए थे लास्ट मैचों में, एक विकेट भी लिए थे, ठीक है गाइस। पच्चीस का एवरेज है। सिलेक्शन परसेंटेज फिर से आठ परसेंट लोगों ने लेकर रखा है, बहुत ही कम सिलेक्शन परसेंटेज है, लेकिन प्लेयर बहुत ही ज़बरदस्त है, ठीक है गाइस। ये जो एन इस्लाम है ना, ये आज के मैचों के गेम चेंजर बन सकता है आपके लिए। और यहाँ पे गाइस देखिए, आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा बी हवेल डेथ में बॉलिंग करने आते हैं और यहाँ पे चार रन बनाए थे पहले मैच में और विकेट नहीं मिला था। फिर से दूसरे मैचों में यहाँ पे थर्टी सेवन का रन बनाया था, जिनका एवरेज है गाइस ट्वेंटी थ्री और नाइन्टी टू परसेंट लोगों ने ही सिलेक्शन करके रखा है। अब यहाँ पे देखिए एम मिराज नौ रन बनाए थे पहले मैचों में और चार विकेट भी लिए थे साथ में, दूसरे मैचों में 25 का स्कोर किए थे। तो इनका सिलेक्शन परसेंटेज है पंद्रह परसेंट, सॉरी एट्टी वन परसेंट, पंद्रह की एवरेज है, ठीक है गाइस। अब यहाँ पे रहता है ए हुसैन, जिन्होंने गाइस यहाँ पे पहले मैचों में छः और दूसरे मैचों में बारह रन बनाए थे, ठीक है। इनके एवरेज की बात करें तो ये बाईस के एवरेज से चल रहा है, फिर भी यहाँ पे सिलेक्शन परसेंटेज सिर्फ और सिर्फ पाँच परसेंट है।
यहाँ पे खुलना टाइगर्स की ऑलराउंडर की बात करें तो गाइस यहाँ पे टी परेरा लास्ट में तो मैं 36 रन बनाए थे, 21 का एवरेज से चल रहा है, ठीक है गाइस। सिलेक्शन परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पे 90 परसेंट लोगों ने सिलेक्शन करके रखा है। आप यहाँ पे देखिए एम हसन 12 रन बनाए थे लास्ट में जो मैं 20 का एवरेज से चल रहा है, लेकिन यहाँ पे सिलेक्शन परसेंटेज 15 परसेंट लोगों ने ही सिलेक्शन करके रखा है। और यहाँ पे एस शुभो, ठीक है गाइस, ज़ीरो विकेट लिए थे, कुछ रन भी नहीं बना पाए थे, 19 के एवरेज से चल रहा है, एक परसेंट लोगों ने सिलेक्शन करके रखा है। यहाँ पे एम हुसैन जिनका एवरेज 20 है, सिलेक्शन परसेंटेज भी कम है, एम हुसैन। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एन इस्लाम 25 का एवरेज, सिलेक्शन परसेंटेज 8 है। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा गाइस ए हुसैन 22 के एवरेज पाँच परसेंट लोगों ने ही सिलेक्शन कर रखा है। अभी यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपको ये जो तीन ऑलराउंडर्स में मैं आपको बताया जिनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत कम है लेकिन एवरेज बहुत बढ़िया है, इन तीनों ऑलराउंडर्स को ये दो जगह पे कॉम्बिनेशन करके डाल देना है गाइस, ठीक है। ये दो स्पॉट आपके लिए गेम चेंजर बन सकता है आज, तो इसीलिए ये दो स्पॉट को इस तरह से कुछ डाल देना है, ठीक है गाइस। देखो यहाँ पे ए हुसैन पहले टीम में ए हुसैन और यहाँ पे एम हसान, ठीक है गाइस, ए हुसैन और एम हसान हो गया पहला टीम गाइस। दूसरे टीमों में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा एन इस्लाम और यहाँ पे एम हसन, एन इस्लाम और एम हसन, ठीक है गाइस। अभी ए हुसैन और एन इस्लाम, आप जो है वो चौथा टीम है गाइस, ये चौथे टीमों में मैं सारे तीनों ऑलराउंडर्स को लेकर डाल दूंगा, जहाँ पे सिलेक्शन परसेंटेज कम है, एवरेज ज़्यादा है, इसीलिए मैं तीनों को यहाँ पे डालने वाला हूँ, ठीक है। कुछ इस तरह से देखिए, A Hussain guys, A Hussain, N Islam और यहाँ पे एम हसान, ठीक है गाइस। तो गाइस आप बचते हैं यहाँ पे बैटिंग सेक्शन से एक और ऑलराउंडर सेक्शन से एक। तो, तो गाइस यहाँ पे बैटिंग सेक्शन फील होगा खुलना टाइगर्स के बैट्समैन से। तो यहाँ पे ए फ्लेचर एक टीम में गाइस और दूसरी टीम पे आर तालुकदार, तीसरे टीमों में गाइस टी हसान, ठीक है गाइस। तो गाइस अब रहते हैं और एक्सपर्ट, ठीक है ना। तो यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे आपको ये Fletcher, R Talukdar, Y Chowdhury, Y Chowdhury को ऑलरेडी हमने ले लिया है। तो गाइस यहाँ पे आपको करना है इन तीनों में से जो भी बेस्ट आपको लगे इनको डाल देना है। जैसे कि मेरे मानो तो मैं यहाँ पे डालने वाला हूँ ए आर तालुकदार को, ठीक है गाइस।
कुछ इस तरह से फील हो गया है बैटिंग सेक्शन। तो गाइस यहाँ पे बाकी रहता है और एक ऑलराउंडर सेक्शन। तो हमने ऑलराउंडर्स में ए हुसैन को ले लिया है, ठीक है गाइस, और यहाँ पे एन इस्लाम को भी हमने ले लिया है, और यहाँ पे गाइस एम हसन को भी हमने ले लिया है, ठीक है गाइस। तो आप बचते हैं गाइस यहाँ पे दो ऑलराउंडर। तो ये दो ऑलराउंडर को करना क्या है, एक टीम में डाल देना है एम मिराज और दूसरी टीम में बी हवेल, तीसरे टीम में गाइस यहाँ से टी परेरा, ठीक है गाइस, टी परेरा या आपका यहाँ पे एस शुभो। तो एस शुभो आपका बैटिंग ऑर्डर डाउन में आते हैं, तो इनको लेना ज़्यादा रिस्की हो जाएगा, ठीक है गाइस। बॉलिंग भी इतना ज़्यादा नहीं मिलता है और इतना फॉर्म में नहीं है, हो सकता है कुछ परफॉर्म कर जाए, तो भी मैं टी परेरा के साथ ही जा रहा हूँ, ठीक है गाइस। तो आप चलते हैं गाइस ये चार बॉलिंग सेक्शन को फिल करने, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा पे एम इस्लाम डेथ में बॉलिंग करने आते हैं, चार रन एक विकेट पहले मैचों में, दूसरे मैचों में फिर से एक विकेट, तो दो विकेट लिए हैं दो मैचों में। यहाँ पे सिलेक्शन परसेंटेज भी बहुत कम है, इसीलिए एम इस्लाम मेरे सारे टीमों में कंफर्म है गाइस, ठीक है गाइस। कुछ इस तरह से अगर आप चाहो तो एक दो प्लेयर को रोटेट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं एक बात बता दूं गाइस, मैं Teligram पे बहुत ही फास्ट आपको टीम दे देता हूँ। यहाँ पे लाइनअप के पाँच या छः मिनट के बाद ही आपको टीम मिल जाता है, मतलब मैच शुरू होने का पंद्रह या बीस मिनट आपके पास रहता है। क्यों? क्योंकि गाइस ताकि आप टीम को अच्छी तरह से एडिट कर सको, इसीलिए मैं टीम आपको जल्द से जल्द प्रोवाइड करता हूँ Teligram पे, ठीक है गाइस। तो एक दो प्लेयर को आप ज़रूर रोटेट करना अगर आपको ज़्यादा रिस्की लग रहा है तो, ठीक है गाइस। तो आप चलते हैं गाइस आप बाकी और थ्री स्पॉट, ये ये एक स्पॉट फिल होने वाला है चट्टोग्राम चैलेंजर्स से। तो यहाँ पे करना क्या है, एस इस्लाम और यहाँ पे एन अहमद। तो ए, एक, एक टीम में गाइस यहाँ पे एस इस्लाम और एन अहमद, फिर से आपको करना है एस इस्लाम एन अहमद, ठीक है गाइस। हो गया कुछ इस तरह से ये सेक्शन फिल। तो हमने यहाँ पे चट्टोग्राम चैलेंजर्स के भी प्लेयर ले लिए है। अब बाकी रहता है दो स्पॉट जो कि फिल होने वाला है खुलना टाइगर के बॉलिंग सेक्शन से। तो यहाँ पे देखिए गाइस आपको एफ राजा जो कि जीरो विकेट लिए हैं, चार परसेंट लोगों ने सिलेक्शन करके रखा है, ठीक है गाइस। तो इनको मैं यहाँ पे सारे टीमों में रख के एक रिस्क ले रहा हूँ, ठीक है गाइस। आप चाहो तो यहाँ पे कॉम्बिनेशन बना सकते हो, ठीक है, कुछ इस तरह से। चलो यहाँ पे कॉम्बिनेशन कर लेते हैं। यहाँ पे एफ राजा और यहाँ पे नोमिल हॉक एक टीम में, एन हॉक एक टीम में, और दूसरी टीम में के रवि और एफ राजा, के रवि और एफ राजा। और, और गाइस तीसरे टीमों में यहाँ पे एन हॉक और के रवि, के रवि, ठीक है गाइस। आप चौथे टीम पे मेरे टीम में एफ राजा, एफ राजा और यहाँ पे के रवि। ये टीम पूरा रिस्की टीम हो गया गाइस। यहाँ पे सारे बैट्समैन की बात करो और ऑलराउंडर की बात कीजिए, सारे के सारे रिस्की है। और ये ये तीन टीम थोड़ा सेफ है, लेकिन मैं कभी भी ग्रैंड लीग के लिए सेफ टीम नहीं बनाता हूँ, क्योंकि सेफ टीम बनाने से आपका टीम एवरेज टीम बन के ही रह जाता है ग्रैंड लीग और मेगा ग्रैंड लीग के लिए, ठीक है। तो ये टीम, ये चौथे टीम कुछ ज़्यादा ही रिस्की हो गया। अगर प्लेयर्स सही तरीके से परफॉर्म कर गए तो ये टीम रैंक करना तय है। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस तरह से बनने वाला है मेरा चार कॉम्बिनेशन, ठीक है गाइस। तो आप बात कर लेते हैं गाइस यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन की। इससे पहले आज का गिव अवे का सवाल आपके लिए, आपको बताना है गाइस एन इस्लाम, एन इस्लाम यहाँ पे आपको कितने विकेट आज देने वाला है, और जिनका आंसर सही है वही बनेगा विनर। आंसर देना है आपको कमेंट में। तो दोस्तों आप चलते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की तरफ। जहाँ तक सवाल है बैलेंस पिच का, और यहाँ पे गाइस बॉलिंग को थोड़ा मदद मिलता है ज़्यादा, तो इसके लिए मैं कैप्टन के लिए चूज़ करूँगा गाइस यहाँ पे ऑलराउंडर सेक्शन को, और वाइस कैप्टन के लिए यहाँ पे बॉलिंग सेक्शन को चूज़ करने वाला हूँ, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे मैं सबसे पहला कैप्टन दे दूंगा गाइस ए हसन को, उसके बाद एन इस्लाम को, यहाँ पे टी परेरा हो गया है। फिर एक रिस्क यहाँ पे मैं ले रहा हूँ वाई चौधरी के साथ, ठीक है गाइस। तो कैप्टन हो गया है मेरा फिर यहाँ पे वाइस कैप्टन एस इस्लाम, और यहाँ पे guys vice captain M Hasan, यहाँ पे guys vice captain N Hussain, और यहाँ पे गाइस देने वाला हूँ एफ राजा को। कुछ इस तरह से बनने वाला है आज का कॉम्बिनेशन। तो गाइस लाइनअप के बाद एक दो प्लेयर अगर चेंज होते हैं तो मैं तुरंत आपको Teligram पे इन्फॉर्म कर दूंगा, इसीलिए Teligram जुड़ना बहुत ज़रूरी है। लिंक डिस्क्रिप्शन और फास्ट कमेंट में अवेलेबल है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक कर देना और कमेंट पे बताना आपको हमारा प्रेडिक्शन कैसा लगता है। तो गाइस उम्मीद है ये टीम आज के मैच में अच्छे से अच्छा रैंक करे और बेहतर से बेहतर पॉइंट लाए। इस उम्मीद के साथ मिलते हैं अगले और एक वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।